नाउ स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को देखिए। A toaster of 4 kilowatt is runninginanexistingcircuit of 110 volt that has a stream ranking of 4 ampere. ठीक है, अब देखिए ये क्वेश्चन आपको क्यों नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि लैंग्वेज थोड़ी सी अजीब सी दी हुई है, ठीक, और पावर का मतलब क्या होता है ये भी आपको समझ में आना चाहिए। सुनिए, नंबर वन, सबसे पहले ये जो बात इन्होंने बोली है ना कि 4 किलो वाट एक toaster है जिसका पावर कितना है, 4 kilo watt is runninginanexistingcircuit of 110 volt that has a stream ranking of 4 ampere. मतलब ये जो toaster है, अब toaster का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, तो toaster को मैं ऐसे दिखा सकता हूँ, भाई toaster का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, तो toaster को मैं उसके रेजिस्टेंस की हेल्प से सर्किट में दिखा सकता हूँ। ये देखिए, ये आपका toaster है इस तरीके से और इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस है, ये ऐसे है ना। तो toaster आपने लगाया हुआ है एक एग्जिस्टिंग सर्किट में, एग्जिस्टिंग मतलब पहले से ही कोई सर्किट है उसमें लगा के रखा हुआ है toaster को। तो ये देखिए उस, उस सर्किट में पोटेंशियल डिफरेंस कितना मिल रहा है, 110 वोल्ट। तो ये देखिए, ये एक हमने डीसी सप्लाई लगा दी है, कोई बात नहीं है, ठीक है, मतलब बैटरी दिखा रहे हो तो डायरेक्ट सप्लाई है ना, डीसी सप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चों ये आपको कितना पोटेंशियल डिफरेंस दे रहा है, 110 वोल्ट का, ठीक है, 110 वोल्ट का। तो इस टाइम ये जो toaster लगा है, ये रेजिस्टेंस है किसका, toaster का। ये toaster मैंने दिखाया हुआ है, अलग कलर से मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक। ये क्या है आपका toaster है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो बच्चों ये जो toaster है, अब सुनिए, यहाँ मैं एक अजम्पशन ले रहा हूं, मैं ये अजम्पशन ले रहा हूं, सुनिए ध्यान से, मैं ये अजम्पशन ले रहा हूं कि toaster जिस कंपनी ने बनाया हुआ है, सुन लीजिए, कोई टीचर अगर इसको देख रहा हो तो इसके दो आंसर आ सकते हैं, डी ऑप्शन भी आ सकता है और, अ, आपका बी ऑप्शन भी आ सकता है, मैं दोनों डिस्कस करूंगा। यहां जो अभी मैं सॉल्व करने जा रहा हूं, क्योंकि आप लोग इंटरनेट पे इसका आंसर देखोगे तो आपको ऑप्शन बी मिल रहा है, तो वो क्यों मिल रहा है वो मैं आपको बता दे रहा हूं, ध्यान सुनिए मेरी बात को। Here we assume, here we assume, हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि जिस भी कंपनी ने इस toaster को बनाया है तो उस कंपनी ने इसकी पावर कितनी बताई है, कितनी क्लेम करा है कि इसका पावर कितना होगा, 4 kWW. वो जो क्लेम किया वो 110 वोल्ट पे क्लेम किया हुआ है, ये हम मान के चल रहे हैं। सुनिएगा ध्यान से, हेयर वी अज्यूम दैट, एक टॉपिक होता है ना एनसीईआरटी में और एस चांद में भी दिया है, power voltage rating. Power voltage rating का क्या मतलब होता है, सुन लीजिए पहले भाई, जिसको नहीं पता मैं उसके लिए थोड़ा बता देता हूं आपको, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए पावर वोल्टेज रेटिंग क्या होता है, पहले तो आप यही समझ लो, पावर वोल्टेज रेटिंग क्या होता है। तो पावर वोल्टेज रेटिंग का मतलब यह होता है, इससे पहले आप एक बात और समझ लो कि पावर का मतलब क्या होता है, ठीक है। Power is nothing electrical energy consume per unit time. क्या होता है, एनर्जी, ई का मतलब एनर्जी, टी का मतलब time, energy consume per unit time. जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए बच्चों, एग्जांपल के तौर पे हम हमारे पास कोई बल्ब है, है ना, ये बल्ब है और इसकी बच्चों पावर कितनी लिखी हुई है, हंड्रेड वॉट मान लीजिए। तो आपको कुछ नहीं करना है, वॉट को हटा के जूल पर सेकंड लिख दीजिए। क्या लिख दीजिए, वॉट को हटा के जूल पर सेकंड, यानी कि ये एक ऐसा बल्ब है जिसको अगर हम किसी वोल्टेज सोर्स में लगाएँगे, यानी कि एनर्जी के सोर्स में लगाएँगे, इलेक्ट्रिसिटी के सोर्स में लगाएँगे, तो ये पर यूनिट टाइम में कितना एनर्जी कंज्यूम करेगा, हंड्रेड जूल। ये इसका मतलब होता है, समझ गए। तो सुनो ध्यान से, पावर वोल्टेज रेटिंग का मतलब ये होता है कि जब भी बाजार से आप कोई सामान खरीद के लेके आते हो, जैसे मान लो आप यही वाला बल्ब खरीद के लेके आए हो, ठीक है ना, ये इनकैंडेसेंट बल्ब है, ये बल्ब जो आप खरीद के लेके आए हो बच्चों, ठीक है ना, तो इस पे ना इसकी पावर भी लिखी रहती है और साथ में इसका वोल्टेज भी लिखा रहता है। बात समझिए, मान लो ये बजाज का बल्ब है, जस्ट अब मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ बजाज का, जस्ट मैं एक बात बता रहा हूँ, बजाज के जो टेन रुपीज़ के इनकैंडेसेंट बल्ब आते थे, मान लो वो वाला बल्ब आप खरीद के लेके आए, ठीक है, उस पर हंड्रेड वॉट लिखा है, तो वहाँ वी भी लिखा रहता है, जरा पढ़िएगा, जरा पढ़िएगा, इंडिया में बात कर रहा हूँ मैं, इंडिया की, इंडिया में जो पोटेंशियल डिफरेंस आता है वो कितना आता है, 220 वोल्ट, आप एनसीईआरटी उठा के पढ़ लीजिए, ठीक। तो 220 मतलब वो कंपनी ये कहना चाहती है कि देखो भैया, जब इस बल्ब को, ध्यान सुनो, जब इस बल्ब को कंपनी ने उसका पावर इतना क्लेम किया 100 वॉट, यानी कि वो कंपनी कहना चाहती है जब इस बल्ब को आप 100 वॉट के वोल्टेज, सॉरी, जब इस बल्ब को आप 220 वोल्ट के वोल्टेज सोर्स में लगाओगे तभी इसकी पावर कितनी होगी, ध्यान से सुनिएगा, जब इस बल्ब को हम कहां लगाएँगे, 220 वोल्ट के वोल्टेज सोर्स में लगाएँगे, यानी कि जब इसको वी 220 वोल्ट मिलेगा तभी जाके ये पावर कितनी शो करेगा, तभी जाके 100 वॉट शो करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अगर आपने इसका पोटेंशियल डिफरेंस चेंज कर दिया, कम कर दिया, 110 पे लगा दिया 100 पे, तो ये इसका पावर नहीं शो करेगा। यानी कि ये 100 वॉट का मतलब है 100 जूल पर यूनिट टाइम के रेट से तभी एनर्जी कंज्यूम करेगा जब, और एनर्जी कंज्यूम करके क्या करेगा, हीट और लाइट आपको देगा, ठीक है ना। जब आप इसको वोल्टेज सोर्स इतना दोगे, तो कोई भी सामान आज के बाद खरीद के लेके आइएगा तो आप उसकी पावर वोल्टेज रेटिंग देखिएगा, ठीक। अब सुनो, इंडिया में जो पावर दी होती है तो उसके लिए वोल्टेज हमेशा कितनी होती है, इतनी होती है 220, ठीक होती है। लेकिन पता है हमारे क्वेश्चन में उन्होंने क्या बोला है, उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं करी हुई है, तो अभी हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि भैया जिस भी कंपनी ने इसको बनाया हुआ है, ठीक है, here we assume that company claims, जिस भी कंपनी ने इसको बनाया हुआ है, company claims, company claims that, अब स्पेलिंग वगैरह देख लेना आप लोग भाई, है ना, company claims that toaster will show its power, toaster, toaster will, will, toaster will show, will show its power, its power is equals to 4 kilowatt. 4 kilowatt को वॉट में करोगे 1000 से मल्टीप्लाई करके, यानी कि मैं लिख देता हूं, ठीक है, 4 किलोवाट का मतलब हो गया 4000 वॉट, सुनिएगा ध्यान से, ठीक। तो बच्चों ये toaster 4000 वॉट पावर तभी शो करेगा when, when voltage is equals to 110 volt. सुन लो, आज मैंने ये मान लिया है कि मान लो वो कंपनी, मान लो आप इंडिया में नहीं हो, आप किसी और कंट्री में हो, जहां जैसे कि आपका शायद, अब जहाँ पे भी होता है यार, वो गूगल करके देख लेना आप, जहाँ पोटेंशियल डिफरेंस 110 आता है वहाँ का वाली कंपनी का, वहाँ वाली कंपनी का toaster है, <laughs> ठीक है ना, वहाँ वाली कंपनी का toaster है, यानी कि ये वाली जिस भी कंपनी ने इसको बनाया वो क्लेम कर रही है कि 110 वोल्ट पे जब लगाओगे तो पावर इतनी मिलेगी। हाँ, ये अज्यूम करके तब मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, सुन लो ध्यान से, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि इसकी जो पावर वोल्टेज रेटिंग है वो इतनी है, पावर दिखाएगा ये 4000 वॉट, कब? जब आप इसको वोल्टेज कितना दोगे, 110 वोल्ट। अभी दूसरे तरीके से भी इस क्वेश्चन को मैं करके दिखाऊँगा, ठीक है ना। ओके, अब देखो जरा ध्यान से, अब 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 सवाल पढ़ो पहले, पहला तरीका है ना, जहाँ पर हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि भैया इतनी वोल्टेज पे इतनी पावर कंज्यूम करेगा, ठीक है, मतलब इतनी पावर ये शो करेगा, यानी कि 4000 और वॉट को हटा के जूल पर सेकंड लिख सकते हो आप, यानी कि एक सेकंड में इतनी एनर्जी कंज्यूम करेगा, ठीक है। अब सुनो, अब सवाल को करो। अब उसने बोला कि toaster of 4 kW, तो 4 kW का toaster आपने लगा दिया है 110 वोल्ट में, है ना, तो that has a stream ranking of 4 ampere. इसका क्या मतलब है? ये आपको बस बेवजह क्वेश्चन में दिया हुआ है। Stream ranking of 4 ampere का ये मतलब है कि इस सर्किट में जो वायर गई हुई है ना कॉपर की, ये देखिए, ये भाई कॉपर की वायर होगी, तो ये कॉपर की वायर कितना करंट झेल सकती है? क्यों भाई, एक लिमिट होती है ना करंट की, कितना करंट झेल सकती है वो। क्यों, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग नहीं पढ़े हो क्या? Joule's law of heating H बराबर आई स्क्वायर आर टी है ना। तो अगर करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी तो भाई हीट जनरेट होगी, जिससे वायर जल जाएगा, बर्न हो जाएगा, वहाँ पर खराब हो जाएगा, ठीक है। तो वही चीज है। तो वो ये कह रहा है कि देखो भैया, जिस भी सर्किट में ये toaster लगा हुआ है वो सर्किट ज्यादा से ज्यादा करंट कितनी झेल सकता है, 4 एम्पियर की, बस ये वो कहना चाहता है। तो झेल सकता होगा, हम क्या करें, ठीक है, हम क्या करें। तो ये बात बेवजह ही आपको यहाँ दी हुई है, ठीक है ना, ठीक। तो ये कितनी करंट झेल सकता है, 4 एम्पियर की, ठीक है। लेकिन अब आपने toaster उठा के लगा ही दिया अगर इसमें, तो toaster बनाने वाली कंपनी ने बोला है कि देखो भाई, अगर तुम 110 वोल्ट पे लगा दोगे तो इसकी पावर कितनी हो जाएगी, 4000 वॉट. यानी कि अब आपको नॉलेज है नहीं कि इस वायर की जो कैपेबिलिटी है, ध्यान से सुनिएगा, इस वायर, ये जो वायर लगा है ना कॉपर का, इसकी जो कैपेबिलिटी, इसकी जो क्षमता है, ठीक है, ये कितना मैक्सिमम करंट झेल सकता है, इट इज कैपेबल, मैं लिख देता हूं, it is capable to withstand, to withstand, withstand का मतलब झेल सकता है, तो withstand maximum current, maximum current is equals to 4 ampere. बस ये 4 एम्पियर मैक्सिमम झेल सकता है, बस ऐसा उन्होंने बताया है। बताया तो सुन लो भाई उनकी बात, तुम अपना सवाल करो। उसने क्या बताया है, अब उसने क्या पूछा है, उसने पूछा है find the stream of the electron. Soon low, stream of the electron का क्या मतलब होता है? स्ट्रीम ऑफ द इलेक्ट्रॉन मतलब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन का चलना क्या कहलाता है, करंट। अरे यार, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन करंट, ठीक। तो स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर पूछा है यानी कि करंट, आपने, उसने आपको करंट पूछा है, तो आप एक काम करो, आप एक काम करो अपने क्वेश्चन में आप क्या करो, ये find the stream of electron को कट करके करंट लिख लो, तो आपको अच्छा लगेगा।
ठीक, क्यों? स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन का मतलब ही तो करंट होता है। तो find the current, find the current drawn by toaster. तो toaster कितना करंट ड्रॉन करेगा ये आपको निकालना है। और मैं मान के क्या चल रहा हूं कि इतने वोल्टेज सोर्स पे इतनी पावर, तो यार बहुत आसान है, क्या दिक्कत है। P दिया हुआ है, V दिया हुआ है, तो क्या करंट नहीं निकाल पाओगे आप? P is equals to V into I फॉर्मूले से बताओ, I क्या है, करंट है। तो I, अब कुछ लोग बोलेंगे करंट तो दिया हुआ है यार, वो मैक्सिमम करंट कितना झेल सकता है सर्किट, है ना, उससे अगर ज्यादा करंट आएगा तो सर्किट जल जाएगा, यानी कि जो करंट, जो वायर है खराब हो जाएगी, ठीक है। तुम्हें अपना करंट निकालना है, क्योंकि toaster जब तुम लगा ही दोगे, कभी-कभी तुमने देखा होगा ना, तुमने कोई toaster लगा दिया और तार जल जाती है, क्योंकि तार की क्षमता नहीं होती है यार। तो तुम toaster तो अपना करंट ड्रॉन करेगा यार उसको जितना चाहिए, क्योंकि वोल्टेज इतना मिल गया है, वोल्टेज इतना मिल गया है, पावर इतनी है, तो भाई वो तो अपना करंट निकालेगा। अब तुम्हारा जो वायर है उसकी क्षमता नहीं है चार एम्पियर से ज्यादा, तो वो अलग बात है, वो तो अपना निकालेगा, तार जल जाए तो जल जाए, वो तो अपना करंट ड्रॉन करेगा, अपनी एनर्जी लेगा, ठीक। तो आई बराबर P बाय वी हो जाएगा। अब बताओ P कितना है, बताओ P कितना है, चार हजार, और V कितना है, दो, वी कितना है, एक सौ दस है ना, V कितना है, एक सौ दस, सही, ये इससे कट जाएगा। और चार सौ बटे ग्यारह करोगे तो करंट कितना आएगा, अब ये तो आप कर लोगे, अभी मैं एक और डिस्कशन आपको यहाँ बता देता हूँ, ठीक है। चार सौ बाय एक मिनट, चार सौ बाय ग्यारह कितना आ रहा है बताओ, छत्तीस पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है। तो इस हिसाब से बच्चों एम्पियर है ना, आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए, इस हिसाब से आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन बी सही होगा। और आप इंटरनेट पे देख रहे होगे यही आंसर आ रहा है, लेकिन यहाँ हमारी अजम्पशन है कि कंपनी ने बोला कि भैया एक सौ दस पे लगाओगे तो ये है ना। अब सुनो, अब मैं आपको इसी क्वेश्चन को इंडिया के हिसाब से करके दिखाता हूं कि अगर यही toaster कहां होता, इंडिया में, ठीक। तो देखो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे नहीं, परेशान नहीं होइए। सुनिए, पावर कितनी दी हुई है, चार किलोवाट। अब सुनो, पता है वैसे तो क्वेश्चन की जो फीलिंग आ रही है वो ये आ रही है कि उन्होंने बोल दिया ना it's runninginanexistingcircuit of 110 volt, यानी वो खुद ही कहना चाहते हैं कि ये बात सही है जो मैंने लिखी है कि 110 वोल्ट पे लगाने पे इतनी पावर शो कर रहा है, तो इस हिसाब से आंसर सही है, सही है, सही है, आंसर सही है। लेकिन अगर बच्चों, अगर, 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 अगर हम ऐसा सोचें अपने मन में, जैसे एक डिस्कशन है, अगर हम अपने मन में ऐसा सोचें कि ये पावर ये इंडिया में तब दिखाएगा क्योंकि ये अगर इंडिया का toaster है तो 220 वोल्ट मिलेगा तभी ये पावर दिखाएगा, ठीक। लेकिन अब तुम इसको लगा कहां रहे हो, 110 वोल्ट पे, ठीक है, तुम इसको लगा कहां रहे हो, 110 वोल्ट पे। तो सुनो ध्यान से, अब ये इतनी पावर तो नहीं शो करेगा, बात समझ लो, इतनी पावर नहीं शो करेगा, मतलब अब इस toaster को अगर यहां लगा रहे हो तो अब तुम current I is equals to P is equals to.
सुनो, P is equals to V into I से। अब तुम I बराबर P by V नहीं लगा सकते हो, क्यों? क्योंकि भैया अब तुम पावर की वैल्यू ये वाली यहाँ नहीं रख सकते हो। क्यों नहीं रख सकते हो बताओ? वोल्टेज इतना है और इतनी वोल्टेज पे वो उतनी पावर देगा ही नहीं, वो तो इतने पे देता है। तो क्या करें, क्या करें? पावर तो उसकी चेंज हो जाएगी, क्योंकि वोल्टेज चेंज होगा तो पावर चेंज हो जाएगी। तो जो चीज फिक्स है पहले उसको निकाल लो। क्या फिक्स है? रेजिस्टेंस। हाँ, रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड करता है? डायमेंशन पे। भाई toaster में जो भी कॉइल वाइल जो भी लगी होगी, जो भी एलिमेंट्स लगे होंगे, ना तो उसका लेंथ चेंज होगा, ना क्रॉस सेक्शन एरिया, ना मटेरियल, तो रेजिस्टेंस फिक्स रहेगा। यानी कि पहले आप रेजिस्टेंस निकाल लीजिए। तो रेजिस्टेंस कैसे निकालेंगे बताइए? P is equals to V square upon R से, ठीक, पढ़ा है ना? तो आर इधर चला जाएगा तो क्या आ जाएगा? We square upon P. तो रेजिस्टेंस निकाल लिया पहले हमने, कैसे? पावर वोल्टेज रेटिंग से। ये पावर वोल्टेज रेटिंग की हेल्प से हमेशा क्या निकाल लिया जाता है? रेजिस्टेंस निकाल लिया जाता है, क्योंकि रेजिस्टेंस हमेशा फिक्स होता है। तो रेजिस्टेंस हमने कंपनी की इंफॉर्मेशन से निकाल ली। जिस कंपनी ने बोला था कि भैया वोल्टेज इतने पे पावर इतनी, तो हमने कहा ठीक है, इसका मतलब यहाँ से रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं हम। तो V की वैल्यू कितनी रखोगे? 220, तो 220 इंटू दो सौ बीस अपॉन में P कितना है? 4 किलो वाट, 4 का मतलब है 4000 वाट। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ये 0 से 0 गया, 0 से 0 गया, ठीक। तो 22 इंटू ट्वेंटी टू कितना हो जाएगा? अपॉन में 40 है ना, 22 इंटू ट्वेंटी टू, ठीक, और अपॉन में कितना हो जाता है आपका 40, कितना हो गया 12.1। तो इसका रेजिस्टेंस कितना हो गया? 12.1 ओम। तो ये इसका रेजिस्टेंस हो गया। अब सुनो मेरी बात को ध्यान से, जैसे ही इस toaster को लाके आप 110 वोल्ट में लगाओगे, ठीक है, तो अब ध्यान सुनो, एक चीज तो फिक्स हो गई, क्या? रेजिस्टेंस 12.1 ओम। अब बताओ इतना रेजिस्टेंस दिया हुआ है, वोल्टेज इतनी, तो क्या करंट नहीं निकाल लोगे? तो करंट कितना आ जाएगा? I is equals to V upon R, I is equals to V is equals to I R, तो I upon R, V upon R. तो वी कितना दिया है? 110, और रेजिस्टेंस कितना निकालना है? 12.1, जो कि फिक्स रहेगा, ठीक। तो यहाँ से करंट कितना आ जाएगा बताइए? 110 और डिवाइडेड बाय 12.1, ठीक, कितना आ गया? 9.09, जो कि आपको ऑप्शन में इसी के नियर अबाउट करंट भी दिया हुआ है। तो अगर आप ये वाली थ्योरी सोचोगे, है ना, कि अगर ये इंडिया वाला toaster है तब तो 220 वोल्ट में काम करेगा, तो उसका रेजिस्टेंस निकाल के करंट निकालोगे तो 9.09 आएगा, तब ऑप्शन डी हो जाएगा। 9.09 किसके नियरेस्ट है? 9.06 के नियरेस्ट आ रहा है, तब ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, समझे? हाँ, तो ये कंफ्यूजन है। तो अगर आप ऑप्शन बी को टिक कर रहे हैं, सुनो बोर्ड एग्जामिनेशन में ऐसा सवाल नहीं आएगा परेशान करने वाला, परेशान मत होइए, ठीक, परेशान मत होइए, वहाँ क्लियर सब कुछ मेंशन रहता है, जैसा कि आपको सीबीएसई के पेपर में कहीं मिला होगा, ये आपको कहीं मिल गया होगा तो आप परेशान हो रहे हो, ऐसा कुछ नहीं, मैंने दोनों बातें आपकी डिस्कस कर दी। अच्छा एक चीज़ और, चाहे आप ये अजम्पशन लेके चलो तो ये toaster कितना करंट ड्रॉन कर रहा है? 36.6 यानी कि सर्किट बर्न हो जाएगा, जल जाएगा सर्किट। अगर कोई फ्यूज लगा हुआ है तो फ्यूज खराब हो जाएगा, क्योंकि फ्यूज की जो मैक्सिमम कैपेबिलिटी होगी चार एम्पियर की होगी, ठीक? खराब हो जाएगा वो फ्यूज। या वायर है अगर चार एम्पियर झेल सकती तो वो खराब हो जाएगी। दूसरे केस में भी चेक कर लो, दूसरे केस में भी अगर आपने ये अजम्पशन लिया है कि toaster इंडिया में बना हुआ है, तब भी करंट तो आपका 9.09 यानी कि 4 एम्पियर से ज़्यादा रहा है, तब भी ये सर्किट जल जाएगा, खराब हो जाएगा। अगर फ्यूज़ लगा है चार एम्पियर का तो उड़ जाएगा, ठीक, ये चीज़। तो I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी, ठीक है। अब जो आपको पसंद है वो आप कर लीजिए, मैंने दोनों डिस्कशन यहाँ कर दिए हैं, ठीक है ना। अब आप पूछोगे एग्जाम में आएगा तो क्या करेंगे, एग्जाम में नहीं आएगा, परेशान मत होइए, ठीक। बोर्ड एग्जामिनेशन में साफ सीधी बात पूछी जाती, इतनी घुमा के नहीं पूछते।